नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। लहसुन का टोटका सुनकर थोड़ा सा अटपटा लगेगा, लेकिन लहसुन के प्रयोग से आप धनवान बन सकते हैं, ज़िंदगी में टेंशन फ्री भी रख सकते हैं। लेकिन कैसे? देखिए, वैसे तो लाल किताब में भी लहसुन के बहुत सारे प्रयोगों के बारे में बताया गया है, इसके साथ ही तंत्र शास्त्र में भी इसके प्रयोग बताए गए हैं। तो धनवान बनने के लिए मेहनत तो बहुत किया जाता है, लेकिन जब मेहनत करने के बाद भी आप पाई पाई को मोहताज हो जाएं, या फिर सारा दिन कमाने के बाद आप जब पैसे महीने के अंत में लेकर आएँ पर वो पूरे महीने के लिए ना पड़े, पूरे पड़े, तब आप परेशान हो जाते हैं। कई बार ये भी होता है पैसे बहुत कमाते हैं पर पैसा टिकता नहीं है, उन्नति नहीं कर पाते। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तब लाल किताब के अनुसार लहसुन के कुछ ऐसे प्रयोग बताए गए हैं जो हम आपके साथ साझा करेंगे। तो चलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो लहसुन के बहुत सारे प्रयोग हैं, आज हम आपको आठ प्रयोग बताएंगे। आठ क्यों? क्योंकि आठ अंक शनि का है और जब आप आठ प्रयोग में से कोई भी एक प्रयोग करेंगे तो शनिदेव की कृपा तो बरसेगी ही, साथ ही आपकी तरक्की भी होगी। माना जाता है कि अगर जैसे पैसे नहीं टिकते, बहुत खर्च होते हैं, हर हमेशा आपको लगता है जैसे पर्स खाली हो गया, या फिर आपके धन को नज़र लगी है, आपको लगती है कि बरकत नहीं, किसी की नज़र लग गई है आपकी कमाई पर, इनकम पर, तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिए। किसी भी शनिवार के दिन लहसुन की एक कली, देखिए लहसुन बंच है, गुच्छा, उसमें तो बहुत सारे लहसुन की कली होती है, होती है ना, एक कली उसमें से निकाल कर शनिवार के दिन कभी भी सुबह से लेकर शाम तक आप इसको अपने पर्स में रख लें। एक तो धन की कमी नहीं होगी, अगर पैसा नहीं भी है तो कहीं ना कहीं से आ ही जाएगा। और दूसरा, एक बात हमेशा याद रखिए, अंधेरा होने के बाद किसी को भी लहसुन उधार ना दें। होते हैं ना कई बार पड़ोसी मांगने आ जाते हैं, भाई लहसुन है दे दो जरा, गलती मत कीजिएगा। अंधेरा होने के बाद किसी को भी लहसुन मत दीजिए, चाहे वो कितना भी करीबी है, प्रेम से ना कह दें। अब देखिए, ये तो थे कुछ ऐसी बातें जो आपके लिए जानना आवश्यक है। कई बार लोग नहीं जान पाते बहुत सारी बातें। तो अगर आपके घर में पैसा बिल्कुल भी नहीं टिकता, बहुत परेशानी, बहुत तकलीफ, तब शनिवार के दिन लाल रंग के कपड़े में, अब ज़्यादा बड़ा कपड़ा नहीं लेना है, थोड़ा सा छोटा सा कपड़ा ले, रुमाल से भी छोटा, रुमाल का वन फोर्थ, ठीक है, एकदम थोड़ा सा छोटा सा कपड़ा ले। अब इसमें लहसुन की तीन कली को रखकर बांधिए। बांधना है मतलब गांठ नहीं लगाइएगा, उसको लपेट दीजिए अच्छे से।
अब इसको जहाँ भी आप पैसे रखते हैं, धन रखते हैं, वहाँ पर रख दीजिए। आप देखिएगा किसी के नज़र बद्दुआ हाय नहीं लगेगा आपके पैसे को, बरकत भी होगी। आप जितना कमाएंगे उसी में से आप अच्छे से लाइफ जी के बचा भी लेंगे। क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे लोग थोड़े ही पैसे में बहुत खुश रहते हैं। आखिर क्यों? कुछ ना कुछ छोटे-छोटे प्रयोग तो हर कोई करता है, लेकिन जब आप लहसुन के प्रयोग कर लेते हैं तो लोगों की बुरी नज़र से बच जाते हैं। लहसुन नकारात्मक प्रभावों से भी बचाता है। माना जाता है कि अगर लाल रंग के कपड़े में लहसुन की दो कलियां बांध कर या लपेट कर आप, या फिर आप चाहें तो इसको दोनों लहसुन की कली को लाल कपड़े में ले लें और लाल धागा उसको बांध दें, बांध दें, पोटली की तरफ बनाकर उसको बांध दें, ठीक है। घर के अगर आपकी मिट्टी है कहीं पे आपके घर में तो वहाँ दबा दें, नहीं तो आपके घर में गमले होंगे जिसमें पौधे में लगे लगाए रहते हैं ना, अगर आप फ्लैट में भी रहते हैं तो इसके अंदर दबा दें। ऐसा करने से आपके घर में किसी की नज़र नहीं लगेगी। अब आप सोचेंगे कि मिट्टी में दबा दिया, अब उसे पेड़ निकल गए, तब तब तो और भी अच्छा, सारी शक्तियाँ बुरी खत्म। और लहसुन का पेड़ जिस घर में हो जाए उस घर में तो किसी कोई किसी का काला जादू भी नहीं चलता। आप गमले में भी लगा सकते हैं, दो तीन कली बो दीजिए, पत्ते खाइए मज़े से। तो सुख समृद्धि के लिए लहसुन का टोटका बहुत खास है। अब देखिए एक और महाप्रयोग किए जाते हैं, वो भी शनिवार के दिन। अगर आपको लगे कि बहुत सारे आपके दुश्मन हैं, बहुत सारे लोगों की बुरी दृष्टि है आप लोगों के ऊपर, कई बार होता है ना घर में लोग को बहुत जल्दी जल्दी नज़र लगता है, क्या होता है स्वास्थ्य खराब रहने लगता है, कभी कुछ चोरी हो गया घर से, बहुत तरह की समस्याएं होती हैं। तब एक लकड़ी ले लें, पतली सी डंडी ले लें, लकड़ी किसी भी पेड़ की पतली सी टहनी ले लें। अब इस टहनी में पतली सी लीजिएगा लंबा सा, सात लहसुन की कली को पिरो लें। इस शनिवार के दिन एक डंडी में लहसुन की सात कलियों को पिरो लें, या फिर आप कली को बांध भी सकते हैं लहसुन में, और घर की छत पर या आंगन में रख दें, या फिर आप चाहें तो सुई धागा के सहारे इसको पिरोकर काला धागा से आप कहीं भी इसको टांग दें। नज़र दोष समाप्त हो जाएगा, किसी भी तरह का जो तंत्र क्रिया है वो भी खत्म हो जाती है। अब जैसे आपका दुकान है, फैक्ट्री है, बहुत तरह की चीज़ें होती है जहाँ आप काम करते हैं, छोटे-छोटे भी फैक्ट्री होते हैं, तो आप अगर आपको लगता है कि किसी का टोटका ना लगे, होता है ना बहुत ज़्यादा दोस्ती यारी में भी लोग अपनी बुरी नीयत दिखा देते हैं, आपका तो बहुत चल रहा है, आपके तो बल्ले बल्ले हैं, कुछ भी। तो यहाँ पर आप तो अब अपने दोस्त हैं तो कुछ बोल भी नहीं पाते। तो ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग कीजिए, जब भी आपको कोई टोके आप तुरंत ही क बोलिए। क मतलब क, क ख होता है ना, क धीरे से बोल दें। अगर वो नहीं बोल सकते तो किसी न किसी बहाने से सुई धागा बोल दीजिए। ऐसा बोलने से एक तो उसकी नज़र नज़र आपको नहीं लगेगी, उसकी बुरी दृष्टि से आप बचे रहेंगे। और दूसरा, आप इस दिन पांच लहसुन की कली को लाल कपड़े में बांधकर लटका दीजिए अपने फैक्ट्री, व्यापार स्थल कहीं भी। आपको देखिएगा एकदम से सब कुछ चकाचक चलेगा, खूब पैसे कमाएंगे। अब क्या होता है, घर में बार बार बच्चे बीमार हो जाते हैं, तब सात लहसुन की कली उनके शरीर से उल्टा हाथ में ले लें, कोई भी बड़ी ले सकती हैं, और उतार लें और पांच लाल मिर्च के साथ इसको घर से बाहर कहीं जला दें, छत पे, बालकोनी में, कहीं भी। नज़र दोष से छुटकारा मिल जाएगा, वो जल्दी स्वस्थ हो जाएगा।
हर इंसान धनवान बनना चाहता है, दिन रात मेहनत भी करता है, लेकिन कई बार मेहनत करने के बाद भी उन्नति नहीं होती, पैसा भी ज़्यादा देर पास में टिकता ही नहीं। तब आप धन से जुड़ी हर समस्या से मुक्ति पाने के लिए बहुत तरह के प्रयोग करते हैं। आज हम आपको लहसुन के ज़बरदस्त टोटके बताएंगे, जिसको आजमा कर आप भी धनवान बन सकते हैं। देखिए, लहसुन शनिवार के दिन अगर लहसुन की एक कली अपने पर्स में रख लें, छील कर नहीं रखना, बिना छीले रखिएगा, एक कली निकाल कर, कभी भी पैसे की कमी नहीं होगी। अगर पैसा नहीं टिकता तो शनिवार के दिन लाल कपड़े में लहसुन की तीन कलियों को बांधकर आप अपने धन स्थान पर रख दें, तो इससे पैसों की तंगी दूर होती है, धन टिकने लगता है, बरकत बढ़ जाती है। अब देखिए, कई बार होता है क्या, आपके घर परिवार में बहुत मुश्किलें आती है, आप चाहते हैं हर तरह की मुश्किलों से आप बचे रहें, तब आप किसी भी दिन ये प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि शनिवार के दिन करें तो ज़्यादा अच्छा है। लाल रंग के एक कपड़े में, छोटा सा कपड़ा लीजिए, लहसुन की दो कलियों को बांध लें। घर के ज़मीन में, अगर ज़मीन नहीं है, आप फ्लैट में रहते हैं, तो आपके घर में मिट्टी का गमला होगा, मिट्टी घर गाछ होंगे, पेड़ होंगे, तो उस मिट्टी में आप इसको दबा दें। शनिवार के दिन करना है, याद रखिए, इससे आपके जीवन के हर मुश्किल समस्याएं समाप्त हो जाएगी। देखिए, सुख समृद्धि के लिए लहसुन का प्रयोग बहुत खास माना जाता है। एक डंडे में लहसुन की सात कलियों को बांध लें, एक लकड़ी ले लें, कोई भी गाछ का लकड़ी चलेगा, पेड़ का लकड़ी चलेगा। इसमें लहसुन की सात कली पहले निकाल लें, काला धागा सात टुकड़ा ले लें, ठीक है। अब एक एक कली को काले धागे के सहारे इस डंडे पर बांधें, लकड़ी पर। अपने घर के आंगन या छत पर इसको रख दें। ऐसा करने से किसी की नज़र दोष, हाय, बददुआ, तंत्र मंत्र, तमाम चीज़ें आपके ऊपर असर नहीं करेगी, धन की मुश्किलें भी दूर हो जाती है। अब जो व्यापारी भाई हैं, कई बार उनका व्यापार में नज़र लग जाता है। तो आप शनिवार के दिन दुकान या फैक्ट्री के मुख्य दरवाजे पर पांच लहसुन की कलियों को लाल कपड़े में बांधकर लटका दें। आर्थिक बाधाएं दूर होगी, ग्राहक आएंगे, आपके बिक्री भी होंगे और आप मस्त रहेंगे। घर में बच्चे बार बार बीमार पड़े तब सात लहसुन की कली ले लें, उनके ऊपर से शरीर पर से पांच बार उल्टा उतार लें और पांच लाल मिर्च के साथ इस लहसुन को जला दें। नज़र दोष से छुटकारा मिल जाएगा, बच्चे स्वस्थ और मस्त हो जाएंगे। सिंपल सी चीज़ है, आजमा के देखें। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर अच्छा लगे तब लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।
कि हाँ बहुत कष्ट है, कर्जा भी बढ़ गया, तकलीफें भी बढ़ गई, बहुत दुख भी बढ़ रहा है, कहीं परिवार सही नहीं चल रहा है, तो प्रयास करते रहा करो।